आदणिये प्रधान मंत्री जी मंच परपस्तिव प्रदेश की माने रज्यपान महोद्या केंद्रिये मंत्रिगान केंद्रिये नागर विमानन मंत्री माने सी जोतिराधित्य सिंध्या जी विधी यौम न्याई मंत्री माने सी करीन रिजूजू जी मन्च परपस्तित केंद्रिय मंत्री माने स्री जी किसन रेडी जी, जन्रल डॉक्टर विके सिंग जी, सिमती मिनाक सी लेखी जी, माने स्री अर्जुन राम मेगवाल जी, माने सांसद सी विजय दोवे जी, उतरप्रदेश सरकार में मेरे सहयोगी, नागर विमानन विभाक के मंत्री सी नंदुकोपाल नंदी जी, माने विधायक सी रजनी कांत मनित परपाठी जी, आजके इस कारिकरम में यहाँ पर पस्तित सभी मानने जन प्रतिनिधीगान, गण मानने अतितिगान, एरलाइंस के सभी सियोज, देश से और प्रदेश के विभिन च्छेतरों से यहाँ पर पस्तित सभी टूर आपरेटर्स, और उपस्तित भाईयो बेहनो तथागत बुद्ध की इस पावन धर्ती पर दुनिया के सबसे लोक प्रियनेता भारत के सश्री प्रधानमंत्री आदनिये नरेंद्र मोधी जी का मैं हिर्दे से स्वागत करता हूँ और इनंदन करता हूँ आज भाईयो बेहनो कई माईने में हम सब के लिए त्यन्त महत्तपूर दिन है आज सरत्पूर्णिमा का पावन तिठीवी है मर्यादा प्रशोत्तम भग्वान सीराम की गाथा को जन जन तक पहुचाने वाले लौकिक संस्कृत में सरुस्रेष्ट महाकाब्य के रचेता आदिकभी महरसी बालमी की जी की भी जयन्ती है और बौद परंपरा के अंसार अविधम दिवस भी आज के उसर पर है और आज ये हम सब का इस वभाग्य है कि पूरवे उत्तर प्रदेश जो आजादी के बाद से लगातार उपिक्सित था उस पूरवे उत्तर प्रदेश के विकास की एक नई उडान को मजबूती के साथ आगे वढ़ाने के लिए आज़ने प्रदान मंतरीजी का स्रिवाद और उनका सानित्य पूरवे उत्तर प्रदेश के पांच करोड से ठीक नागरिकों को पराप्त हो रा है इस सोसर पर मैं तथागत भगवान बुर्द्ध की स्वावन धरती पर आज़ने प्रदान मंतरीजी का हिरदे से स्वागत करता हूँ और विनन्दन करता हूँ भाईो बेनों हम सब जानते है कि पूर्वे उत्तर प्रदेश किस कुसी नगर में भगवान बुद्ध की महा परिनिर्वान स्थली है पुरी दुनिया के अंदर जभी मैत्री और करणा की बात आती है तो भगवान बुद्ध का स्मर्ण बिस्व मानोता सदेव करता है और प्रधान मंत्री जी ने यही बात तो कही थी यूएन में कि दुनिया ने युद्ध दिया होगा लेकिन भारत ने दुनिया को बुद्ध दिया है तो जब बुद्ध की बात करते हैं तो उत्तर बुद्ध और भारत का इस अंदेश देश के कोने कोने में जाता है भगवान बुद्ध से सरुके से जुड़ेवे सवाधिक अस्तल उतर प्रदेश में हम सब का गोरो है चाइवा भगवान बुद्ध की राजदानी कपिलवस्तो भगवान बुद्ध ने पहला उपदेश जिस धर्थी पर दिया था हुआ सारनाथ सबसे अधिक चातुर मास जिस धर्ती पर भगवान बुद्ध ने बेतीत की स्रावस्ती सबसे अधिक कथा सरवान और सत्संग का लाब जिस धर्ती को प्राप्त हुआ वह कोसामबी और साथ साथ संकिसा और महाप निर्वान स्थली कुसी नगर भी उत्तर प्रदेश में है यह हम सब का सोभाग्य है कि प्रधान मंत्री बनने के साथ ही प्रधान मंत्री जी ने बौध सरकिट की इस परकलपना को साकार करना प्रारम कर दिया था और आज उसका पेरणाम है कि बौध सरकिट से न केवल सडक मार्ग से बलकि अब वायू मार्ग से न केवल देश की बलकि अंतरास्तिय उडानों का संचालन आज से प्रारम हो चुका है मैं इस उसर पर कुर्वी उत्तर प्रदेश के एक कोने में यानि उत्तर प्रदेश के एकदम एक कोने पर इस्थित कुसी नगर जन्पत के इस अंतरास्तिय हवाई अड़े के लोकारपण के लिए आज यहां पर प्रदारे आदरिय प्रदान मंत्री जी का उत्तर प्रदेश की जन्ता की और से हरदे से अविनंदन करता हूँ स्वागत करता हूँ मुझे बताते हुए जन्त गौरव के अन्फुती हो रही है कि 1947 से लेकर के 2014 तक उत्तर प्रदेश में केवल दो इयरपोर्ट फंक्सनल थे एक प्रदेश की राजधानी लखनो और दूसरा वारणस्टी का इयरपोर्ट उत्तर प्रदेश की कनेक्टिविटी उस समय मात्र 15 से 16 स्थानों के लिए थी और आज मुझे बताते हुए प्रसंता है कि प्रदान मंत्री जी के करकमलों से जिस इयरपोर्ट का लोकारपन कुछी देर में होने जा रहा है या प्रदेश का नवा इयरपोर्ट है जो फंक्सनल होने जा रहा है पूरी तरह फंक्सनल होने जा रहा है उत्तर प्रदेश इसके साथ ही 75 गंतब अस्थानों पर वायू सेवा के साथ सीधे जुड़ जाएगा और उडान योजना के अंतरकत जो लाब हवाई चपल पहनने वाला भी हवाई जाज की यात्रा कर सकता है उस पर कल्पना को साकार करतावा दिखाई दे रहा है जब उत्तर प्रदेश के अंदर एर कनेक्टिविटी हर एक सहर के साथ जुड़ी है और यह एर कनेक्टिविटी केवल वायू सेवा के साथ एक स्तान को दूसे स्तान को जोड़ने का माध्यम नहीं बना है विकास की डेर सारी योजनाओं को भी अपने साथ लेकर के आ रही है विकास की एक नई उडान के साथ आ रही है कुसीनगर उत्तर प्रदेश का तीसरा अंतरास्ती हवाई अड़ा है और वरतमान में उत्तर प्रदेश ग्यारा नए एरपोर्ट पर कारे कर रहा है जिसमें दो अंतराश्टी एरपोर्ट एक ऐध्या में अंतराश्टी एरपोर्ट के निर्मान की कारवाई युद्धस्तर पर आगे वड़ रही है और दूसरा गौतम बुद्धनगर में नोईडा इंटरनेशनल एरपोर्ड के निर्मान की कारवाई भी दस्तर पर आगे बढ़ रही है उत्तर प्रदेश देश के अंदर एर कनेक्टिविटी की दिस्से एक बहतरीन इस्तिती में आगे बढ़ा है आदने प्रदान मंत्री जी के मार्क दरसन में यहां नकेवल हमें उत्तर प्रदेश के विकास को बलकी प्रेटन सुख़धाओं को आगे बढ़ाने के लिए और उसके माध्यम से रोजगार की संभावनाओं को विक्सित करने का भी हमारे लिए एक ससक्त माध्यम बना है बलकी पस्मोत्तर बिहार और नैपाल के दिश से विए अत्यंत महत्यपूर्ण एयरपोर्ट साबित होगा आज के साउसर पर मैं एक बार फिर से सरत पूर्णिमा के स्पावन आउसर पर मारसी बालमी की के इस पावन जेंती के अउसर पर अविधम दिवस के इस पावन पर उपर जब यहां अंतराष्टिय एयरपोर्ट राष्ट को समर्पित करने के लिए स्वयम आदने प्रधान मंत्री जी यहां पर पस्तिवे हैं मैं उत्तर प्रदेश के नागरिकों की ओर से उनका हिर्दे से आभार वेक्त करते हुए हिर्दे से अविनंदन और स्वागत करता हूँ धन्यबाद जैहें